आप लोग जानते हैं आप लोगों का एक्जाम है कल सबसे पहले everybody मैं आप सबको विश्च करना चाहूँगा all the very best for your examination सबसे पहले कुछ चीजना जान लेते हैं examination देने से पहले देखिए examination के लिए हम लोगों ने बहुत पढ़ाई किये जैसे कि आप लोगों को याद होगा हम लोग काफी टाइम से preparation कर रहे हैं अगर मैं बात करूँ तो मैं तो कुछी टाइम पहले से आपको कुछ चीजना समझाने के लिए है लेकिन आप काफी टाइम से चीजों की preparation कर रहे हैं तो सारी चीज़ां आपके दिमाग में होंगी कल का दिन ये तैय करेगा कि आप उन्हें किस तरह से execute करेंगे important बात ये है कि exam जब भी आपके सामने हो आपको जैसे exam paper मिलेगा सबसे पहली बात stress नहीं लेना एक्जाम के दिन हम लोग सुबर पढ़ते थे साथ बजे मतलब exam से पंदरा मिनिट पहले भी हम पढ़ रहे हैं तो हम लोगों का एक nature होता था कि exam मैं जैसे वो question देखा तो कभी-कभी होता था कि हम लोग सर भूल गए होता था कि हम लोग कोई चीज भूल गए तो guys इसीज को थोड़ा सा ध्यान रखिएगा ऐसा बिलकुल नहीं है कि हमें बस concentrated होके exam देना है and this is what our particular inspiration is I hope यह सारी बातें आपको समझ में आते होंगी कोई भी नया तरह का आपको अगर question देखता है तो don't lose temper सबसे पहले उसको आराम से पढ़ना है और answer करने की कोशिश करना है देखिए सबसे important बात होती है किसी भी question को आसानी से और आराम से पढ़ना अगर आप question को आराम से नहीं पढ़ेंगे guys तो होगा ही है कि आप कुछ सोच रहे है answer कुछ और हो जाता है जैसे कभी-कभी छोड़ी सी गलती होती थी पूछा जाता है कि antonym हम लगा देते हैं तो मतलब आखों से बोलता है यह ऐसी गलती होती है जो हम expect नहीं करते लेकिन हो जाती है because of stress तो इन सारी चीजों से बचना है और मुझे विश्वास है I believe you people gonna do the magic you people will prove yourself tomorrow बहुत अच्छे से so all the very best everyone शुरू करते हैं आज के session को आज और हम कुछ important questions discuss करने वाले हैं जैसे कि आप लोग देखी रहे हैं this is recorded session due to some urgent reason कि मुझे recorded session आप लोगो provide करना पड़ रहा है कोई issue नहीं है आप लोग फटा फट से चीजों को सीखते चलेंगे हर question पर नजर रहेगी हर question से concept सीख लेंगे so get ready everyone let's begin today's session without delay in time शुरू करते हैं आज के session को फटा फट से तो वही practice question है आप लोगों के और पूरा session जरूर अटेंड कीजेगा सबसे पहला question आप सो को की screen पर ये रहा क्या कह रहा है आप से भाई select the appropriate synonym select the appropriate synonym आपको किसका synonym बताना है accurate का अब हम लोग बच्पन से जानते है accurate बढ़ हम सुनते आए accurate मतलब सटीक, exact जिसे बोलते हैं options देख लेते हैं सबसे पहला real दूसरा आपके सामने लिखा है genuine next sincere next का लिखा है precise सबसे पहली बात ध्यान दीजेगा modern English में exactly word को जी हाँ मैंने क्या कहा exactly word को आजकल क्या बोला जाता है precisely तो बिलकुल accurate का जो correct answer है यहाँ पर आप लोगों का क्या हो जाता है yes, that is precise I hope आप लोगों को यह चीज clear है धिहान रखना है इस चीज को moving towards the next question अलग-अलग तरह के questions हम देख रहे है तो फटा-फट से सरा समझने की कोशिश चलते रही है fill in the blank अब आपको fill in the blank भरना है और कोशिश कर रही है कि उस blank से हम चीजों को समझ पाए है जी हाँ चलिए भई तो देखते हैं क्या लखा है question as he crossed the desert he nearly blank to thirst he nearly blank to thirst अब बात किसकी कर रहा है हो भई he as he crossed the desert desert, रहिस्तान he nearly blank to thirst when he was forced to go when he was forced to go when he was forced to go without water कितने दिन के लिए 4 days और 5 nights सीधी बात वो बोल रहा है यहाँ प्यास तो लगेगी भई जब 4-5 दिन से 4 दिन से 5 रातों से उसने पानी नहीं पिया तो अंत में उसने क्या किया thirst के सामने surrender कर दिया प्यास के सामने क्या कर दिया surrender कर दिया important बात है collocation का point ध्यान रखना यहाँ पर submerge क्या होता है मिल जाना जानते हैं हम लोग submerged हो जाना survived it's known to you everyone survive करना subsist एक simple सा word है justify करते हैं हम लोग जिसको succumb क्या होता है समझते हैं स्चीज को succumb का मतलब English में क्या हो जाता है surrender करना succumb के साथ English में हम क्या follow करते हैं guys क्या follow करते हैं to follow करते हैं so the correct answer here would be succumbed to thirst succumb to death जैसे generally यह word यह वर्ड यूज होता है जैसे कोई विक्ती काफी chronic disease से suffered है तो वन्त में बोलते हैं न उसने मौत के सामने दम तोड़ दिया succumbed to death इस तरह से बोला जाता है clear चलिए भई here comes your next one आप लोग समझ पा रहे हैं चीजों को बिलकुल error detection फटाफट से ज़रा जवाब देने की कोशिश कीजेगा क्या she was unable to produce sufficient evidences for support of her accusations उस पर जो आरोप थे उसके बचाव के लिए वो उतने evidence produce नहीं कर पाई ठीक है ना अब she was unable to produce sufficient देखी क्या लिखा है यहाँ पर evidences क्या लिखा है यहाँ पर evidences और यह बात हम वक्षू भी जानते हैं evidence बोले तो साक्ष साक्ष यानि अपने आप में proof का complete form अब अगर मुझे जैसे की देखी evidence यहाँ पर क्या होगी आपका uncountable noun और uncountable noun को जब count नहीं करते तो उसका plural बनाना संभव नहीं है लेकिन अगर आप चाहते अगर आप इसको लिखना भी चाहते कि मुझे एक proof चाहिए या जितने चाहिए तो हम इसको किस word से change करके लिख सकते थे a piece of तो यह बात clear है evidence आपका क्या है uncountable noun और यहाँ क्या use नहीं करेंगे as it must be clear to all तो यहाँ तो आप लिखो a piece of evidence अगर आपको लिखना है इसको countable के रूप में so the error would be in part B I hope यह बात आप लोगों को समझ में आ गई होगी clear है चलिए बाई अगले question की तरह बढ़ते हैं fill in the blank फटाफट से जरा सोचिए यहाँ पर क्या आना चाहिए तो देखें once again higher food inflation in combination with fuel and power provided blank to the wholesale inflation क्या है once again higher food inflation in combination with fuel and power provided blank to the wholesale inflation देखते हैं बाई insight insight आप लोग जानते हैं किसी चीज को बहुत निगरानी से देखना आंत्रिक रूप से देखना clear करने की विदश्टी से देखना impetus impetus का मतलब क्या हो जाता है भाई encourage encourage करना बढ़ावा देना किसी चीज को inspiration आप जानते हैं अब देखें यह impetus जो word है यह कब यूज करते हैं किसी चीज में आवेग velocity increase करने के लिए right impression जानते हैं तो यहां wholesale inflation को खोलते हैं आगे बढ़ने के लिए यहां पर inspire किया particularly तो inspiration तो यहां पर गलत हो जाएगा क्योंकि हम बात किस की कर रहे हैं? inflation की तो उससे बहतर option यहां आप लोगों का क्या हो जाता है? imperious imperious, clear everyone so the correct answer would be second समझ में आ गई होगी बात everybody आगे बढ़ लेते हैं भई बने रही है, समझते रही है close passage रखा है आपके लिए क्योंकि कहीं ना कहीं यह बात हम जानते हैं उसका reason क्या है कि हमें fillers तो बढ़ना आ जाता है लेकिन close test का जो strategy है वो यही कहती है कि आपको paragraph के according answer करना है ना की particular blank के according जी हाँ, मैंने क्या कहाँ? हम लोगों को वहाँ पर जैसा paragraph चल रहा है उसके according answer करना होता है generally आप देखते हैं कि हम लोगों को examiner जो close test पूछता है वो इसलिए पूछता है कि आप paragraph से कितना relate कर पा रहे है आपको paragraph की tone समझ में आ रही है या नहीं this could be the probable reason जिस वज़े से examiner आप से close test पूछता है तो decision making पर based होता है generally हम लोग शुरू करते हैं option 1 को fill करेंगे पढ़ते हैं एक एक करके if winter seems to be देखिए कौन सा टेंस है present simple यह सारी चोटी चोटी चीज़ें आपको ध्यान रखनी पड़ेंगी if winter seems to be the season for migratory birds to flock to warmer climates right warmer climates के लिए summer time is ideal for wetland birds समझ में आता है यह particular line अब पहले option में क्या भरना चाहिए तो देखिए blank 50 km from Varangal in Telangana जरा logically समझने के लिए totally तो बोलते नहीं but बोलेंगे नी not बोलेंगे नी option eliminate की क्या बज़ेगे nearly तो यहां आपका क्या answer fill हो जाएगा पहले वाले में that is nearly sentence के according answer करना है मैं आपसे फिर कह रहा हूँ हमें answer जो करना होता है वो sentence के according करना है यह सारी चीज़ें बहुत important role play करते हैं ठीक है चले तो answer clear है first one का moving towards the next one आगले बार बढ़ते है if winter seems to be the season for migratory birds to flock to warmer climates summertime is ideal I think visible है सब लोगों को right summertime is ideal for wetland birds nearly 50 km from Varangal in Telangana पखल lake पखल या पखल जो भी है उसका pronunciation पखल lake blank to be playing host अब जरा ध्यान दो मैंने आपको बोला था tense का विशेश ध्यान रखना है यही होता है close test का main उद्देश किया आप कितना चीज़ों को correlate करके ध्यान रख पा रहे हो तो जब बात present simple की होई रही है seems तो seems to be playing host बहुत सारे लोग मैंने देखा है बी की साथ हमेशा third form सोचते है अरे जब वो passive होगा तब third होगा जब proper continuous है तो भाई ing लिखनी पड़े ही ना तो ऐसा बिलकुल मैं सोचना हमेशा बस देखना है passive voice है यानि काम करने वाला कोई और है लेकिन मौझूद नहीं है तो third form मौझूद है तो ing form वहाँ पर हम लिखेंगे यान लेक की बात हो रहे ठीक है तो पकल लेक की बात कर रहे है seems to be playing host 2 next question पर आते है host 2 blank wide variety of flora and fauna सुना होगा आप लोग ना flora and fauna पुरी उसकी प्लान की प्रजाती के लिए generally हम लोग बोलते हैं इस तरह से flora and fauna जो अत्पन होते हैं पदा है न ठीक है science के student है आप लोग वैसे भी cds आप लोग preparation कर रहे हैं तो science के बारे में मुझस से जादा knowledge obviously आप लोगों को होगी तो flora and fauna के लिए वहाँ पर हाँ तो यहाँ पर variety अब देखिए हम लोग grammatically अगर देखें तो हम जब भी बात करते हैं किसकी noun of noun ध्यान दीजिए noun of noun जब किसी भी noun को noun of noun के form में लिखते हैं इसका मतलब हो specified हो गया और specified हो गया इसलिए उसको हम उससे पहले क्या लिखते हैं तो देखिए variety of flora and fauna तो यहाँ पर specify किया इसलिए क्या लिखो गया मुझे लगता option में क्या है बात समझ में आ गई होगी clear हो गई होगी जो चीज में आपको यहाँ समझाना चाह रहा हूँ ठीक है भाई चलिए next आते हैं तो the wide variety of flora and fauna आगे देखते हैं blank season तो उस particular season की बात कर रहे हैं दूसरे season की बात होई नहीं रहे हैं तो easiest है that होगा नहीं there होगा नहीं these होगा नहीं क्या हो जाएगा भाई या this हो जाएगा क्या हो जाएगा this हो जाएगा समझ में आ रहा होगा चीजहां को बस इसी तरह ध्यान रखना है ठीक है ना अगले question पर बढ़ते हैं if climate seems to be the season for migratory birds to flock to warmer climates summer time is ideal for wetland birds पहले बाले में कहा था nearly 50 km from Varangal in Thilangana पकल Lake seems to be playing host to the wide variety of flora and fauna ठीक है अब देख लेते हैं यहाँ पर wetland birds from north and central India come blank the south तो south की ओर आते हैं यहाँ हम direction की बात कर रहे हैं क्या बात कर रहे हैं direction की बात कर रहे हैं दिशा की बात कर रहे हैं तो बिलकुल कौन सा option हो जाता है आपका towards बागी options वहाँ पर eliminate हो जाता है clear हो गई होगी चीज तो देखे close message को solve करना generally में से question पूछा जाता है close test को कैसे solve करें देखे close test को solve करना है सबसे पहले elimination लगाओ यानि आपको वहाँ particularly options को क्या करना है eliminate करना है context की according ठीक दूसरी बात हमें यह ध्यान रखना है कि answer हमें paragraph की according करना है answer हमें paragraph की according करना है तो जैसी बात paragraph में हो रही है उसके according में suitable आप option को वहाँ fill करेंगे I hope यह बात आप लोगों को clear हो clear चलिए भई so here comes the next one select the wrongly spelled word select the wrongly spelled word फटावट से बताईए 14th, 48th, 17th या 15th देखिए ये shreddy में मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ ये गलती हम लोग से काफी जादा होती है 12th की spelling की right so the spelling of 12th is T-W-E-L-F-T-H ये पहले भी बता चुका हूँ मैं वैसे ही 14th सही है 17th सही है, 15th सही है but 40th की spelling 4 नहीं 4 होगी so that is 40th 40th ठीक है, you वहाँ नहीं आएगा clear है, ये बहुत छोटी-छोटी चीज़ें हैं जो आपको ध्यान दखनी होती है हमेशा बस exam point of view से important let's talk about the next one select the appropriate synonym क्या बताना है वही है, synonym बताना है किसका बताना है synonym, dedication का किसका बताना है, dedication का dedication समरपण यानि आप किसी चीज़ में कितना ज़ादा involved हैं उसको समझने के लिए, मैं side में हो जाता हूँ I hope शायद आप लोगों को ये नहीं देख रहा हो ठीक है, चले बही तो determination, द्रड़ता trepidation, apprehension, fear of something किसी भी चीज़ में संदे है, डर है किसी चीज़ का commitment, बिल्कुल that could be your answer contentment कैसको होता है, satisfaction contentment क्या होता है भी या contentment मतलब satisfaction about something, clear है ये चीज़ आगे बढ़ लें, समझ में आत रही होंगी चीज़ों को, मैं मान रहा हूँ कि आप ऐस session देख रहे हो और सीख रहे हो, clear चलिए भई, next one, फड़ा फड़ से बताए select the correctly spelled word, अभी हाँ correctly बताना है, आपको वहाँ wrongly था तो देखिये, manageable की spelling क्या होती है, M-A-N-A-G-B-L-E नहीं, M-A-N-E-G-B-L-E नहीं, so the correct one is M-A-N-A-G-E manageable ठीक है ना भई, इन message चुनेंगे कि को, C option will be your correct answer, clear है, चलिए भई, बढ़ते हैं, अगले पढ़ाव की हो रहाँ चलिए, तो फड़ावड से जवाब दीजेगा select the most appropriate for underlined segment underlined segment को आपको चुनना है कि इनमें से कौन सा वहाँ सही है, option के आधार पर eliminate कीजेगा, I hope आपको समझ में आ जाएगा, मैं side में हो जाता हूँ जड़ा पढ़ लीजे, my professor gave me a lot of useful advices when I was writing my research paper, right अब फिर से वही question आता है कि sir, अभी evidences था, वो भी uncountable था जी हाँ, तो advice भी uncountable है, तो क्या नहीं होगा, as नहीं होगा क्या नहीं होगा, as नहीं होगा ठीक है ना, अब अगर हमको बोलना है, एक advice दी, जैसे generally हम लोगों को, हम लोगों के relatives होते हैं, neighbors होते हैं, हम लोगों को salah देते हैं, तो हम बोलते हैं, एक salah दी तो हिंदी में उसको denote करने के लिए हम क्या बोल देते हैं, a piece no improvement तो होगा नहीं, advice is गया, advice is गया, क्या बचकिया, a option is your correct answer, clear, आगे बढ़ें, let's move towards next one, make no head way, make no head way, इसका आपको क्या बताना है, idiomatic expression है, idiomatic phrase है, make no head way, क्या होगा, फट आफट देख लो, forced to fix a new goal, forced to fix a new goal, unable to overtake anyone, check if the head can pass through, तो देखिए, शाम्दे करते ये तो नहीं होगा, force to fix new goal, ये भी नहीं होगा, unable to progress ahead, देखिए, head way का मतलब, रास्ते का रोडा बन गया कोई चीज, अब आप आगे बढ़ ही नहीं पा रहे हो, आप आगे move forward कर ही नहीं पा रहे हो किसी चीज में, तो इसका मतलब क्या हुआ, unable to progress ahead, ठीक है भाई, correct answer मिल गया, that is your fourth one, क्या हम लोग आगे पढ़ें, let's talk about the next one, चलिए भाई, समझ में आ रही हैं चीजे, select the antonym of the given word, select the antonym of the given word, फटा फट से बताओ, hope का यहां पर antonym क्या होगा, सबसे पहला confidence, क्या confidence हो सकता है, hope का antonym, despair, daring, courage, क्या होना चाहिए, तो बिलकुल सही जवाब, that is despair, यानि we are talking about something which is disheartened, या मैं कहूँ sad feel, यहां निराशा ही हो, losing hope, losing hope, despair का मतलब क्या होता है, losing hope, तो इसका यह क्या हो गया, exact क्या हो जाएगा, antonym, clear है यह चीज, चलिए भई, मैं raise करता हूँ, moving towards the next one, समझने दिख रहा है, सबको, visible है, चलिए भई, error detection, once again, infinite of you, बताइए, कहां गलती है, और क्या गलती है, तो पढ़ लीजिए, आसानी से समझ में, आज आएंगे चीज़े, the team begins searching, देखिए, पहली बात, begin के साथ, zerend भी सही है, begin के साथ, zerend भी सही और infinitive भी, यानि, begin के साथ, हम ing form भी follow कर सकते हैं, और two के साथ, verb की first form, दोनों बाते हैं, ध्यान रखना, ऐसा नहीं है कि ing ही मिले, clear है ना, तो confused नहीं होना है, the team begins searching for reasons, for their poor performance in the tournament, तो पहले तो कुछ लोग सोच हों है, reason, searching for, reason for, तो देखिए, यह search for, तलाश, reason के बाद यहां किया आया है, उसका preposition, तो यह phrasal point of view होगया, वो prepositional point of view का, दोनों बाते हैं ध्यान रखना, ठीक है, अब यहां क्या लिखा है, there, अरे भाई, there क्यों बोलना, जब पूरी team यहां पर बात कर रही है, एक पोलता है ना, unity की, unite होकर पता लगाने की, तो वहां यह distribution तो है नहीं, तो इसलिए there नहीं होगा, क्या हो जाएगा, it's there कब होता, जब अलग-अलग बातें होती, अलग-अलग distribution होता, अलग-अलग बट गई होती team, बात समझ में आ रही है, मैंने आपको पहले भी बोला है, दुबारा से बोलता हूँ, collective noun, जब human being से मिलकर बने, तो एक जुट है, तो singular, तेकिन अलग-अलग members की बात होगी, तो plural हो जाएगी, चीक है ना, वही यहाँ point दिहान में रखना है, clear है न यह चीज, simple सा logical phenomenon, जैसे committee का example भी मैं अगर ले लूँ, committee ने decision लिया, एक मत होकर, तो singular, लेकिन सबके decision अलग-अलग थे, तो plural हो जाएगा, क्योंकि members की बात हो रही है, आयोब यह बात सबको clear होगी होगी, clear, चलिए भई, फटाफट से देखिए, और ये बताने की कोशिश कीजिए, कि यहाँ पर आपका ordering of sentence, कौन सा सही होगा, everybody, फटाफट से ज़रा देख कर बताईएगा, फटाफट से देखते हैं, और समझने की कोशिश करते हैं, we had already covered half the distance, when we reached a three road junction, एसंटेस बोल रहा है, we had already covered half the distance, when we reached a three road junction, ठीक है, चलिए भई, I was worried it might pounce on us, देखिए, it आ रहा है, मतलब इससे पहले कोई noun आया है, और वो क्या कर रहा है, पाउंस कर रहा है, जपट सकता था, यह कह रहा है, but thankfully we picked up speed, and it got left behind, तो मतलब यह बात clear है, एडवर्ब आ रहा है यहाँ पर, तो कोई ना कहीं, यह a kind of conclusion हो सकता है, क्या हो सकता है, conclusion हो सकता है, तो यह भी नहीं है, suddenly a barking dog, बाकिंग डॉग के लिए 8 आ रहा है, यह बात clear है, ब से पहले D होगा, ब से पहले D कहां कहां दिया, यहा नहीं है, ब से पहले D, यहां भी नहीं है, यहां भी नहीं है, देखो भई, केवल एक से पता चलता है, चीज़न लॉजिकल ही समझोगे न, तो इस तरह से आंसर मिलेगा, आप देख लीजिए, we had already covered half the distance, when we reached a three road junction, suddenly a barking dog, began to chase the bike, for some distance, I was worried, I was worried, it might pounce on us, but thankfully, contradiction हो रहा है, but क्या बताता है, contradiction, but thankfully we picked up speed, and it got left behind, यहानी correct answer, क्या होता है, तो आपको यह बात समझ में आ गई होगी, बिल्खुल, thank you, तो देखें, यह थे आपके कुछ practice questions, जो मैंने आज आज आप लोगों के लिए रखे थे, मैं नहीं चाहता था कि class ऐसा नहो कि, किसी कारण बस नहों, लेकिन important बात यह है, कि आप लोगों के लिए कल का दिन बहुत important है, बस सुबह उठीएगा, आप fresh रहिएगा, कोई भी stress मत लीजेगा, no need to take any stress, देखे, exam है, life is all about giving and taking examinations, अपने आपको काबिल बनाओ, और मुझे पता है, कि you people are बहुत ज़्यादा काबिल, काबिल हैं आप, जिम्मेदारी उठाएंगे, और सर्व करेंगे इस nation को, तो बस ज़्यादा मैं कुछ नहीं कहूंगा, at last यही कहूंगा, I am proud of you all, मुझे पता है, you people will do the magic tomorrow, right? So at last, I bragu rest my all lecture here, and one more thing I would like to tell you, tomorrow you will prove what you are, जहन्द everyone, हम लोग जलूर मिलेंगे आप लोगों के एक्जाम के बाद और आप बताईगा किस तरह से आपका एक्जाम रहा, So this is all for now, thank you so much everyone.